Hello traders, welcome to your channel Chart with Trade. I hope you all are making money in this market. आज का जो breakout स्टॉक है, इसलिए मैं तीन स्टॉक सिलेक्शन किया हूं और तीनों स्टॉक का हम डिटेल्स में chartanalysis करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आप मेरे Telegram चैनल में ज्वाइन नहीं किए हैं, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर वहां पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आज का जो पहला breakout स्टॉक है, स्टॉक का नाम है M G L Mahanagar gas limited. और आपके स्क्रीन के सामने चार्ट ओपन हुआ है M G L का, और जो यहाँ पे मैं टाइम फ्रेम सिलेक्ट किया हूँ, वीकली टाइम फ्रेम सिलेक्ट किया हूँ। अगर आप M G L chart को देखेंगे तो देखिए यहाँ पे लगभग तीन साल का एक कंसोलिडेशन जोन में स्टॉक trading कर रहा था, जिसका अपर बैंड था लगभग वन टू फाइव जीरो के आसपास और उसका लोअर बैंड था सेवन सिक्स जीरो के आसपास। इस रेंज को आज का जो कैंडल है, आज का क्लोजिंग आया है one one two six five के आसपास आज का क्लोजिंग आया है, जो कि उसका अपर बाउंड्री जो है resistance zone one two five zero के ऊपर है। तो अगर देखेंगे तो देखिए यहाँ पे उसका एक इंपॉर्टेंट जोन था जो कि वन टू फाइव जीरो के आसपास, और आज का कैंडल उसके ऊपर क्लोजिंग दिया है, तो इसकी इसीलिए यहाँ पे पावरफुल कैंडल के साथ यहाँ पे breakout आया है, तो इसलिए यहाँ पे हम बुलिश पोजीशन बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो लगभग तीन साल का एक कंसोलिडेशन यहाँ पे हो रहा था, उसके बाद ये breakout आया है। और breakout से पहले देखिए यहाँ पे बना है राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना है, जो कि मैं आपको हमेशा से बोल रहा हूँ कि अगर जो उसका मेजर resistance लेवल रहता है उससे breakout से पहले अगर कहाँ पे भी कोई भी कंसोलिडेशन होता है किसी की पैटर्न में, अगर वो कप एंड हैंडल हो सकता है, यहाँ पे बॉक्स पैटर्न भी हो सकता है और राउंडिंग बॉटम जो कंटिन्यूस राउंडिंग बॉटम पैटर्न भी हो सकता है। तो देखिए वहाँ पे ऐसा राउंडिंग बॉटम पैटर्न ही बना है और जो उसका मेजर resistance है पहले ही हुआ है। तो अगर आप सारा सिनेरियो देखेंगे, यहाँ पे एक बुलिश सिनेरियो दिखाई दे रहा है। अगर मैं आपको डेली चार्ट में जाकर दिखाऊंगा तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे breakout आया है, तो कैंडल भी बुलिश बना है और उसका जो resistance लेवल उसके ऊपर ही क्लोजिंग आया है और बेस में एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न देखिए यहाँ पे बना है। अगर यहाँ पे सारा सिनेरियो देखेंगे तो यहाँ पे हम लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं। और जो हमको यहाँ पे स्टॉप लॉस देना है वो देना है बारह सौ का क्लोजिंग बेसिस पर स्टॉप लॉस देना है। तो यहाँ पे हम बारह सौ का क्लोजिंग बेसिस पर स्टॉप लॉस देकर देखिए आपको क्वांटिटी थोड़ा थोड़ा करके अकोमुलेट करना है। इस जो अभी जो सी एम पी प्राइस है यहाँ पे आपको चालीस परसेंट लेना है। अगर और भी twenty twenty five rupees price pull back करेगा तो वहाँ पे और थर्टी परसेंट लेना है, और भी पुल बैक करेगा और थर्टी परसेंट लेना है। देखिए ये breakout करने का तरीका ही ऐसा है, क्योंकि breakout में अगर यहाँ पे आप पूरा क्वांटिटी डाल दोगे तो आप पे प्रॉब्लम आ सकता है। अगर प्राइस पुल बैक करेगा ना, आप घबरा के आपकी क्वांटिटी एग्जिट मार लोगे। तो इसीलिए आप अभी के लिए चालीस परसेंट लेंगे। अगर आपको हंड्रेड क्वांटिटी लेना है अभी सी एम पी पे लेंगे चालीस क्वांटिटी, और ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव पर नीचे आएगा तो और थर्टी क्वांटिटी, और नीचे आएगा तो और थर्टी क्वांटिटी। और आपको स्टॉप लॉस हमको यहाँ पे रखना है ट्वेल्व हंड्रेड का क्लोजिंग बेसिस पर, डेली क्लोजिंग बेसिस पर यहाँ पे हम स्टॉप लॉस रख सकते हैं। और जो यहाँ पे हमें टारगेट रखना है यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे जो हमारा पहला टारगेट आ रहा है, देखिए यहाँ पे थोड़ा छोटा सा हडल है जो कि वन थ्री सेवन सेवन के आसपास। तो अभी के लिए हम यहाँ पे रखेंगे, टारगेट रखेंगे वन थ्री सेवन सेवन का पहला टारगेट रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम फिबोनाची का यूज करेंगे। नेक्स्ट टारगेट क्या रहेगा, पहला टारगेट रहेगा वन थ्री सेवन सेवन और जो दूसरा टारगेट रहेगा हमारा, तो इसीलिए हम फिबोनाची का यूज किए, दूसरा टारगेट रहेगा वन फाइव सिक्स जीरो। अब one three seven seven and one five six zero के लिए MGL में लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं और आपको स्टॉप लॉस रखना है वन टू डबल जीरो के क्लोजिंग बेसिस पर। तो यहाँ पे आपके quantity management and risk management के साथ यहाँ पे आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। और जो हमारा दूसरा breakout स्टॉक है, स्टॉक का नाम है Tamil Nadu news print and papers limited. या आपके स्क्रीन के सामने ही ओपन हुआ है, Tamil Nadu news print and papers का चार्ट ओपन हुआ है। और यहाँ पे जो मैं टाइम फ्रेम लिया हूँ, वीकली टाइम फ्रेम लिया हूँ। पहले हम थोड़ा उसका फंडामेंटल रेशियो का बात कर लेंगे, उसके बाद हम उसका टेक्निकल chartanalysis करेंगे। देखिए स्टॉक का जो मार्केट कैप है लगभग वन जीरो एट थ्री करोड़ के आसपास है और उसका रिजर्व कैश है वन फाइव सेवन जीरो, मतलब उसका मार्केट कैप से ही ज्यादा उसके पास कैश रिजर्व है। और जो प्लेजिंग परसेंटेज है नील है, मतलब कोई भी शेयर प्लेजिंग नहीं हुआ है। बस यहाँ पे एक नेगेटिव पॉइंट ये है कि यहाँ पे जस्ट डेप्ट इक्विटी one point zero two zero eight है, जो कि वन ऊपर है। वहाँ पे थोड़ा आ, थोड़ा नेगेटिव पॉइंट ये है कि डेप्ट इक्विटी रेशियो उसको वन पॉइंट जीरो एट है। और डिविडेंड यील्ड जो कंपनी डिविडेंड है उसका डिविडेंड यील्ड जो है थ्री पॉइंट एट फोर के आसपास है और बुक वैल्यू है टू थर्टी सेवन। जो अभी स्टॉक का प्राइस trading कर रहा है वन सिक्सटी नाइन में, लेकिन इसका बुक वैल्यू है टू थर्टी सेवन, जो कि अभी प्राइस बुक वैल्यू से नीचे trading कर रहा है। तो ये हो गया उसका फंडामेंटल रेशियो जो कि अभी एवरेज और ठीक ठाक भी है। अगर हम टेक्निकल को जाएंगे तो देखिए टेक्निकल चार्ट में देखिए यहाँ पे बना है एक आरओ ट्रेंड लाइन बना है और आरओ ट्रेंड लाइन का यहाँ पे breakout आया है। अगर आप देखेंगे तो जो हमारा देखिए यहाँ पे बना है एक आरओ ट्रेंड लाइन बना है और इसको आज breakout किया है स्टॉक ने। और यहाँ पे और डेली चार्ट में जाकर वॉल्यूम भी एनालिसिस करेंगे, देखिए यहाँ पे एक्सट्रीमली एक आरओ ट्रेंड लाइन का breakout आया है। जब भी दो ट्रेंड लाइन का ट्रेंड लाइन एक ही टाइम में breakout को ज्वाइंट करते हैं एक ही प्लेस में, देखिए जो दोनों ट्रेंड लाइन है दोनों जाकर इस पॉइंट में दोनों का मिश्रण यहाँ पे होता है। तो ये हो गया हमारा आरओ ट्रेंड लाइन है और इसको breakout आया है एक्सट्रीमली आज हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पे breakout आया है, जो कि उसका मेजर resistance लेवल था वो था वन सिक्स फाइव के आसपास। अगर मैं आपको डेली चार्ट में दिखाऊंगा देखिए आज का क्लोजिंग आया है एक सौ उनहत्तर के आसपास और यहाँ पे हमारा जो आरो ट्रेंड लाइन का जो resistance जोन था आज का वो था एक सौ चौंसठ पैंसठ के आसपास, तो उसके resistance के ऊपर आज का क्लोजिंग आया है और एवरेज वॉल्यूम से ज्यादा वॉल्यूम के साथ आज का breakout आया है। अगर हम सारा टेक्निकल पैरामीटर यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे एक बुलिश सिनेरियो दिखाई दे रहा है। क्या है कि एक तो देखिए नॉर्मल ट्रेंड लाइन और आरो ट्रेंड लाइन में तो बहुत ही फर्क है। क्या है कि आरो ट्रेंड लाइन दो ट्रेंड लाइन का जो मिश्रण होता है उसका breakout आया है, तो यहाँ पे और भी पावरफुल बनता है स्टॉक का प्राइस अप मूव होने के लिए, तो इसलिए आपका उसको राडार में रख सकते हैं। और आपका हमारा वही तरीका है फोर्टी थर्टी थर्टी परसेंट के साथ आप यहाँ पे क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। और जो यहाँ पे हमको स्टॉप लॉस रखना है, देखिए स्टॉप लॉस के लिए हमको रखना है एक सौ पचपन का क्लोजिंग बेसिस पे हमको स्टॉप लॉस देना है। और जो टारगेट रहेगा, टारगेट के लिए अभी मैं वीकली चार्ट यूज करता हूँ। देखिए हमारा जो यहाँ पे टारगेट बन रहा है ना, यहाँ पे पहला टारगेट बन रहा है एक सौ पचानवे का और दूसरा टारगेट बन रहा है दो सौ बीस का। एक सौ पचानवे एंड दो सौ बीस के लिए आप तमिलनाडु न्यूज़ प्रिंट में लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं और आपको स्टॉप लॉस देना है एक सौ पचपन का क्लोजिंग बेसिस पे। और अगर आपका risk reward and money management और हमारा जो थंब रूल है फोर्टी थर्टी थर्टी, उस हिसाब से आपको क्वांटिटी डिवाइड करना है, क्वांटिटी ऐसा आपको एग्जीक्यूशन करना है। तो आपको इसको राडार में रखिए, आपके risk reward and quantity management के साथ आप इसमें ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। और हमारा हमारा जो फाइनल breakout स्टॉक है, स्टॉक का नाम है M R P L. अभी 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 जो आपके स्क्रीन में लगा है चार्ट, वो M R P L का चार्ट लगा है। और यहाँ पे जो मैं टाइम फ्रेम सिलेक्ट किया हूँ वीकली टाइम फ्रेम सिलेक्ट किया हूँ। अगर आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन आ रहा है जो कि दो हज़ार दस से वो ट्रेंड लाइन ही है। देखिए ये जो ट्रेंड लाइन दो हज़ार दस से कंटिन्यू कर रहा था, जो कि टेन ईयर का ट्रेंड लाइन का breakout आ जाया है। लेकिन breakout तो देखिए ट्रेंड लाइन का तो breakout आया है, लेकिन उसके ऊपर आज प्राइस क्लोजिंग नहीं दे पाया है। अगर देखा होगा मैं आपको, देखिए जो ट्रेंड लाइन का breakout लेवल था वो पचपन के आसपास था। पचपन के ऊपर अगर आज प्राइस क्लोजिंग आ जाता तो एक कंप्लीटली ब्रेक breakout हो सकता था। लेकिन हम इसको प्री अटेम्प्ट कर सकते हैं क्योंकि देखिए जस्ट breakout से पहले यहाँ पे एक्सट्रीम वॉल्यूम के साथ आज breakout आने वाला था, लेकिन यहाँ पे breakout आ नहीं पाया। मतलब breakout तो हो गया है लेकिन उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं आया है। जो हम जो थंब रूल फॉलो करते हैं, अगर मेजर resistance लाइन जो है पचपन के ऊपर अगर यहाँ पे छप्पन या सत्तावन के आसपास प्राइस क्लोजिंग दे देता तो हम इस breakout को कंफर्म breakout मानते। लेकिन अभी हमके लिए कंफर्म नहीं है, लेकिन हम इसको प्री अटेम्प्ट करेंगे क्योंकि देखिए यहाँ पे एक वॉल्यूम कैंडल बना है जो कि एक्सट्रीमली हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पे breakout आया है, तो इसीलिए मैं इसको प्री अटेम्प्ट कर रहा हूँ। और इस केस में आपको स्टॉप लॉस देना है पचास का क्लोजिंग बेसिस पर स्टॉप लॉस रखिए और यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं और फोर्टी थर्टी थर्टी का थंब रूल आप फॉलो कर सकते हैं।
और यहाँ पे हमको जो टारगेट देना है, यहाँ पे देखिए पहला टारगेट जो हमारा रहेगा सेवेंटी टू का और दूसरा टारगेट रहेगा एट्टी फाइव का। सेवेंटी टू एंड एट्टी फाइव के लिए आप फिफ्टी का क्लोजिंग बेसिस पर स्टॉप लॉस देकर लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं। एक बार अगर एट्टी फाइव के ऊपर अगर क्लोजिंग दे देता है MRPL स्टॉक, उसके बाद हम स्टॉक का रिव्यू करेंगे चार्ट, अगर सही लगेगा फिर हम फिर से उसके वहां पे क्वांटिटी ऐड करेंगे, नहीं तो फ्रेश एंट्री करेंगे। तो इसीलिए आप तीनों स्टॉक को आपके राडार में रखिए, आपके risk management, quantity management and money management से आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। और जो हमारा थंब रूल है फोर्टी थर्टी थर्टी का, उसको मत भूलिएगा, उसको हमेशा से फॉलो कीजिए, क्योंकि breakout के लिए वही थंब रूल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा, तो उसके बाद आप breakout स्टॉक में कैसे ट्रेड कर किया जाता है आपको समझ में आएगा। देखिए breakout स्टॉक का पहला थंब रूल है आपका क्वांटिटी मैनेजमेंट। आप अगर क्वांटिटी मैनेजमेंट करेंगे तो आपके लिए सब कुछ सही रहेगा और आपको पेशेंसली वेट करना है। अगर दस परसेंट पंद्रह परसेंट अगर प्रॉफिट लेकर मार्केट में जाना है तो उसमें अभी मार्केट बुल ट्रेंड में पैसा बन रहा है वो सही है, लेकिन जब भी प्राइस कंसोलिडेशन करेगा तो आप में वहाँ पे रिस्क रिवार्ड आपके रखना जरूरी है। तो इसीलिए आप M G L, M R P L and Tamil Nadu newsprint को आप तीनों स्टॉक को आप राडार में रखिए एंड आपके रिस्क रिवार्ड अनुसार और आप यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। और आपको यहाँ पे बाय सेल करने के लिए आप यहाँ पे फोकस मत कीजिएगा। यहाँ पे आपको आप स्टडी कैसे, चार्ट को कैसे रीड किया जाता है उसको सीखिए, जानिए, और कुछ डाउट है तो वीडियो के नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। और अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.